नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। कैसे हैं आप सभी लोग? कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और ऐसा जैसे कि इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, आपको थंबनेल देख के और टाइटल देख के पता चल ही गया होगा कि हम इसमें बात करने वाले हैं कि हम छोटे बच्चों को अपने किस तरीके से धुआँ दिला सकते हैं आ, मतलब कि अजवाइन का। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं अजवाइन बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, गर्म होती है। सर्दियों में अगर आपके बच्चे को ठंडक वगैरह हो गई है तो आप जो है बच्चे को अजवाइन का धुआँ वगैरह भी दिला सकते हैं, जिससे कि बच्चे को गर्माहट हो जाती है। अगर बच्चे को नहीं है, किसी बड़ों को भी हो गई है तो उनको भी आप अजवाइन का धुआँ इजीली दिला सकते हैं। तो कैसे कैसे दिला सकते हैं उसी बारे में हम लोग इस इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि आपको इसके लिए चाहिए होगी अजवाइन। अजवाइन के दाने कंपलसरी हैं, जैसे कि जानते ही हैं, इस तरीके से आपको चाहिए होगी अजवाइन। ये छोटी छोटी स्पून है, इस तरीके की स्पून की आपको जो है दो भर भर के इस तरीके से इतनी अजवाइन चाहिए कम से कम, ठीक है। चाहे आप बच्चे को धुआँ दिला रहे हो चाहे किसी को भी दिला रहे हो, इतनी अजवाइन सफिशेंट होती है। तो आपको लेनी है इतनी सी ये अजवाइन। अब इसको या तो जैसे कि आप किसी मतलब वैसे एरिया में रहते हैं जहाँ पे आप जो है आग वगैरह जला लेते हैं इजीली, कोई दिक्कत नहीं होती है आग जलाने में, आग आग वगैरह आप तापते भी हैं, मतलब जैसे कि हाथ वगैरह सेकते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं उस आग में जो है इसको थोड़ा सा डाल दीजिए। जैसे आ, मतलब धुआँ वाली आग नहीं होती, जो नॉर्मली आग होती है उसमें डाल दीजिए। इससे क्या होगा, जो धुआँ उड़ेगा तो उससे जो है घर में जो है गर्माहट आ जाएगी बहुत अच्छी। अगर आपका बच्चा उस कमरे में है तो कोशिश कीजिए कि मतलब जब बच्चा सो रहा हो तो मतलब इतना ज़्यादा धुआँ ना हो कि बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम हो। लेकिन हाँ, आपको ये नहीं इकट्ठा नहीं डालना है, थोड़े थोड़े दाने इस तरीके से इसमें डालते जाने हैं और उसका धुआँ हल्का हल्का सा होगा, जो कि बच्चे को बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा, उससे बहुत अच्छी गर्माहट मिलेगी बड़ों को भी। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको इकट्ठा पूरा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अगर इकट्ठा डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा धुआं हो जाएगा घर में, कमरे में, जिससे कि आपको सांस लेने में भी प्रॉब्लम होगी। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा अगर आप आग वगैरह नहीं सेकते हैं तो इसके अलावा आप घर पर इसको अपने कैसे कर सकते हैं, अगर आप जैसे कि शहर वगैरह में रहते हैं तो आप इसको कैसे कर सकते हैं, उसी के लिए मैं आपको बता देती हूँ। तो चलिए आप देख लीजिए उसके लिए आपको क्या करना होगा। इसके लिए आपको क्या करना होगा, घर में आपके इस तरीके का कोई तवा लीजिएगा, ठीक है ना, या फिर आप मतलब तवा ही लीजिएगा, कढ़ाई वगैरह ना लीजिएगा। उसको आपको जो है तवे को गर्म करना होगा। जैसा कि मेरा ये जो तवा है वो अभी जो है उसको एक मिनट हो गया है गर्म हुए, और ये अच्छा खासा गर्म भी हो गया है। अब आपको जो है बच्चे को अगर आप धुआँ दिलाना चाहते हैं, ठीक है ना, अगर आप उस रूम में नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, इस तवे को गर्म करके उस रूम में ले जाइए, उसके बाद ये प्रोसेस कीजिए जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। या आप जो है यहीं इसी जगह पे जहाँ पे भी आप गर्म कर रही हैं थोड़ा बहुत उसको किचन वगैरह में ही यहीं पे आप उसको गर्माहट कर लीजिए, बच्चे को थोड़ी देर के लिए यहाँ ले आइए, उसका धुआँ दिला दीजिए, उसके बाद आप उसको अदर कमरे में ले जाइए। इससे क्या होगा, बच्चे को ज़्यादा धुआँ भी नहीं लगेगा, मतलब सांस लेने में भी प्रॉब्लम नहीं होगी, और वो जो है उसको garmahat भी मिल जाएगी। तो आप ऐसा भी कर सकती हैं कि आप किचन में भी इसको यूज़ कर सकती हैं। बच्चे को किचन में थोड़ी देर के लिए ले आइए, उसका धुआँ दिला दीजिए, फिर आप उसको ले जाइए, ठीक है। अदरवाइज आप जो है तवे को अच्छी खासा गर्म करके ले जाइए, उसके बाद उस ऊपर दाना डालना है। आपको डालना कैसे मैं आपको बता दूँ, आपको इकट्ठा नहीं डालना है, आपको इस तरीके के कुछ दाने डालने हैं। ये देखिए, ये हल्के हल्के से जो है धुएँ, धुएँ का जो रूप है वो कन्वर्ट करने लगते हैं। ये देखिए, इसको जल जाने देना है आपको अच्छी तरीके से, आपको हल्का हल्का इस तरीके से डालना है और गैस को बंद कर देना है क्योंकि अच्छा खासा हमारा तवा गर्म हो चुका है, ठीक है। ये देखिए, ये इतना धुआँ सफिशेंट है छोटे बच्चे के लिए। आप उसको जो इसका धुआँ दिलाएंगे, इतनी मतलब आप यकीन मानिए बच्चे को इतनी garmahat मिलती है, इससे बहुत अच्छी garmahat मिलती है। बच्चों को आप थोड़ी देर के लिए किचन में लेके आइए, इसका धुआं दिला दीजिए या, या फिर आप तवा गर्म करके ले जाइए और उसको baby को जो है वहाँ पे उसके रूम में इसका धुआं थोड़ा सा इस तरीके से दिला दीजिए। इससे क्या होगा, आपके बच्चे को एक ajwain की garmahat मिलेगी, जो कि एक नेचुरली garmahat होती है, जो कि मतलब आपको मतलब किसी जैसे ब्लोअर वगैरह चलाते हैं वो तो ठीक है, लेकिन अगर आपके बच्चों को आपको ठंड से बचाना है तो आप इस तरीके से आप बच्चे को जो है हफ्ते में दो तीन दिन इस तरीके से धुआं दिलाइए, जिससे कि उसको बहुत आराम मिलेगा, ठीक है ना। अगर बच्चे को आपको सर्दी वगैरह हुई है तो इस तरीके से आप धुआं दिलाएंगे तो उसकी नो, जो नोज ब्लॉकेज वगैरह है वो भी इजीली ओपन हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैंने तो गैस बंद कर दी है, अगर आपको और ज़्यादा लेना हो तो आप इस तरीके से इसको कर सकते हैं। अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, बच्चे को जो है इसको इस तरीके से बस, जैसे तवा गर्म है, अभी भी इसमें काफ़ी स्मेल है, आप बच्चे को इसका कमरे में रख दीजिए इस तरीके से, तो बच्चे को इससे काफ़ी अच्छी garmahat मिलेगी, बहुत अच्छी तरीके से उसका शरीर भी गर्म होगा और उसके जो अंदर तक जो garmahat भी पहुंच जाएगी। तो आप इस तरीके से ajwain का धुआं बच्चे को ठंडक में दिलाएंगे। आप बड़े हैं, अगर आपको सर्दी लग गई है, एकदम से ठंडक लग गई है, तो आपको क्या करना है, आप भी जो है थोड़ा सा इतना एक चुटकी इस तरीके से आपको ajwain लेनी है। ये देख सकते हैं आप, इतनी सी ajwain लेनी है। उसके बाद आपको जो है इसको खा लेना है और चबा करके खा लेना है। अगर आप बड़े हैं, आपको ठंड लग गई है तो, और थोड़ा बहुत धुआं ले लेना, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अगर आपको ठंड की वजह से एकदम से वॉमिटिंग वगैरह होने लगी है या लूज मोशन होने, होने लगे है, ठंडक लग गई है, तो आप इस तरीके से एक चुटकी ajwain खाइए, आपका बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और आप बच्चों को इस तरीके से ajwain का धुआं दिलाइए, जिससे कि बच्चों को भी जो उनकी सर्दियाँ हैं वो सेफली इजीली कट जाए। तो अगर इस video से रिलेटेड कोई और क्वेश्चन है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके पूछिएगा। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE और शेयर कीजिएगा सभी मम्मी लोगों के साथ में, जिससे उनकी भी आगे हेल्प हो सके और उनके baby की भी हेल्प हो सके। और हाँ, हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो भाई सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, thanks for watching.